स्वतंत्र भारत के इत्यास में 28 मई की तिथी एक गौरव साली अधिति की रूप में दर्ज होने जारी है जब देश के इससी प्रधान मंत्री जी के द्वारा भारत के लोक्तंत्र की प्रतीक भारत त्वाशियों को नई संसत भेंट की जाएगी यह एक एथियासिक आउसर होगा इस एथियासिक आउसर को गरिमा में और गौरव साली बनाने की वज़ाए कॉंग्रेस समेत विपक्सी दलों के द्वारा जिस प्रकार की बयानवाजी हो रही है वात्यंत ही दुखद और गयर जिमिदराना है लोक्तंत्र को कमजोर करने वाला है और भारत की लोक्तंत्र जिस पर पुरा भारत गौरव के अनभूति कर रहा है पुरी दुनिया जिस पर गौरव के अनभूति करता है जो नकिवल दुनिया का सबसे बड़ा लोक्तंत्र है बलकि भारत लोक्तंत्र की जन्नी की रूप में भी दुनिया के अंदर प्रधानमंत्री जी ने उसको एक नई पैचान दी है उस भारत के लोकतंद्र को कमजोर करने जैसा भी ये बयान बाजी है ऐसा नहीं कि इस प्रकार के गौराव साली छण को जो आज बिपक्स के बयानों से बिवादित करने का कुछित प्रियास हो रहा है मुझे लगता है कि ये देश इस प्रकार की बातों को किसी भी स्थिति में स्विकार नहीं करेगा और संसत से जुड़ी वे आज की अनुसार जो नई पारलेमेंट है नियू पारलेमेंट आज की आउस्रिक्ता के अनुरूप आगा में सो वर्स के विजन को दिहान में रख करके बहुत दोरदर्सी तरीके के साथ बनाई गई है सभी को पुरातन और आधुनिक दोनों बातों का समावेश करते वे हर एक पारलेमेंटरी दियन को वहाँ पर इस्वेश मिल सके उनके लिए हर प्रकार की सुविधा और आम जन की आवाज को सुनने का एक महत्तुपुन मंच्व हमारी संसत बन सके इस दिश्य भारत की नई संसत उसका एक परतीक बनने जारी है जो दुनिया के लिए भी एक आदर्स बन सकती है लेकिन विपक्स के इस प्रकार की बयान बाजी अत्यांती छोपकारी है एसानिय की पहली बार देश के प्रधान मंत्री इस प्रकार के कई स्वी उद्घाटन के साक्सी बन रहे हो इससे पहले पार्लेमेंट एनेक्सी का उद्घाटन ततकालीन प्रधान मंत्री स्रीमती इंद्रा गांधी जी की द्वारा क्या जा चुका है पार्लेमेंट लैबरेरी का सलान्यास पूर प्रधान मंत्री स्वर्गे राजीव गांधी जी के द्वारा रखी गई थी ऐसे नेक उधरण है और उस सब के बाब जोद न्यू पार्लेमेंट के सहत्यासिक कारेकरम को जिस तरीके से गर्मा में कारेकरम को गौरोवसाली छण को एत्यासिक पल को साक्सी बनकर के देश स्वास्यों के लिए गर्मा में और गौरोव में बनाने के आउसर से विपक्स अपने गयर जमाधारन बयानों के माध्यम से धुमिल करने का कुछित प्रयास कर रहा है मुझे लगता है कि देश और इस देश की जनता जनारदन इसके कदेश स्विकार नहीं करेगी हम तो अपील करेंगे कि सभी लोगों को इस अवसर पर साक्सी बनना चीए से थ्यासिक छणका और भारत के लोकतंद्र को मजबूत बनाने के आउहान के साथ